जब नारद जी को अहं हो गया, मन में घमंड हो गया कि मैंने कामदेव को जीत लिया है तो घूम घूम कर अपनी बड़ाई करना शुरू किया। सबसे पहले वो महादेव जी के पास गए। भोलेनाथ बोले कि आप जो बात हमको कथा सुनाए हैं, ये अपने मन में ही रहना, रखना। इस कथा को, इस बड़ाई को तुम भगवान श्री हरि को नहीं सुनाना। अगर इस बात की चर्चा भी चले तो तुम इस बात को छिपा जाना। यद्यपि शिव जी ने यह हित की शिक्षा दी थी, पर नारद जी को वह अच्छी नहीं लगी। भगवान की इच्छा जो होती है, वो प्रबल होती है। श्री रामचंद्र जी जो करना चाहते हैं, वही होता है, ऐसा कोई नहीं जो उसके विरुद्ध कर सके। श्री शिव जी के वचन नारद जी के मन को अच्छे नहीं लगे। तब वे वहाँ से ब्रह्मलोक को चल दिए। एक बार गान विद्या में निपुण मुनिनाथ नारद जी हाथ में सुंदर वीणा लिए हरिगुण गाते हुए क्षीर सागर को गए। वहाँ वेदों के मस्तक स्वरूप लक्ष्मी निवास भगवान नारायण रहते हैं। रमा निवास भगवान उठकर बड़े आनंद से उनसे मिले। और ऋषि नारद जी के साथ आसन पर बैठ गए। चराचर के स्वामी भगवान विष्णु हंसकर बोले कि हे मुनि, आज आपने बहुत दिनों पर दया की। यद्यपि भगवान भोलेनाथ ने उन्हें पहले से ही बरज रखा था तो भी नारद जी ने कामदेव का सारा चरित्र भगवान को कह सुनाया। श्री रघुनाथ जी की माया बड़ी ही प्रबल है। जगत में ऐसा कौन जन्म है जिसे वह मोहित न कर दे। रूख बदन करी बचन मृदु, बोले श्री भगवान, तुम्हारे सुमिरन ते मिटही अमोह मार मदमान। भगवान रूखा मुंह करके कोमल वचन बोले कि हे मुनिराज, आपका स्मरण करने से दूसरे के मोह, काम, मद और अभिमान मिट जाते हैं, फिर आपके लिए तो कहना ही क्या है। तो सुन मुनि मोह होई मन ताके, जय सिया राम जय जय हनुमान। अज्ञान विराग हृदय नहीं जाके, जय सिया राम जय जय हनुमान। अब ब्रह्मचरज व्रत रत मति धीरा, जय सिया राम जय जय हनुमान। तुमहि की करई मनोभव पीरा, जय सिया राम जय जय हनुमान। हे मुनि सुनिए, मोह तो उसके मन में होता है जिसके हृदय में ज्ञान वैराग्य नहीं है। आप तो ब्रह्मचर्य व्रत में तत्पर और बड़े धीर बुद्धि हैं, भला कहीं आपको भी कामदेव सता सकता है। तो नारद कहे वो सहित अभिमाना, जय सिया राम जय जय हनुमान। कृपा तुम्हारी सकल भगवाना, जय सिया राम जय जय हनुमान। करुणा निधि मन दीखी बिचारी, जय सिया राम जय जय हनुमान। और अंकुर गर्भ तरु भारी, जय सिया राम जय जय हनुमान। नारद जी ने अभिमान के साथ कहा कि भगवान, यह सब आपकी कृपा है। करुणा निधान भगवान ने मन में विचार कर देखा कि इनके मन में गर्भ के भारी वृक्ष का अंकुर पैदा हो गया है। तो भगवान क्या सोचे कि बेगी सो मैं अड्डारी हऊ खारी, अपन हमारा सेवक हितकारी। मुनि करहित मम कौतुक होई, जय सिया राम जय जय हनुमान। अवसि उपाय करबी मैं सोई, जय सिया राम जय जय हनुमान। तो भगवान अपने मन में सोचे कि मैं उसे तुरंत ही उखाड़ फेंकूँगा, क्योंकि सेवकों का हित करना हमारा प्रण है। मैं अवश्य ही वह उपाय करूँगा जिससे मुनि का कल्याण और मेरा खेल हो। अतव नारद हरिपद सिरनाई, जय सिया राम जय जय हनुमान। चले हृदय अहमिति अधिकाई, जय सिया राम जय जय हनुमान। श्रीपति निज माया तब प्रेरी, जय सिया राम जय जय हनुमान। सुनहु कठिन करनी तेहि केरी, जय सिया राम जय जय हनुमान। तब नारद जी भगवान के चरणों में सिर नवाकर चले। उनके हृदय में अभिमान और भी बढ़ गया। तब लक्ष्मीपति भगवान ने अपनी माया को प्रेरित किया। अब उसकी कठिन करनी सुनो। तो बिरचऊ मग महु नगर तेही, सतजो जन विस्तार। श्रीनिवास पुरते अधिक, रचना विविध प्रकार। उस हरि माया ने रास्ते में संयोजन यानी कि चार सौ कोस का एक नगर रचा। उस नगर की भांति, उस नगर की भांति भांति की रचनाएँ लक्ष्मी निवास भगवान विष्णु के नगर वैकुंठ से भी अधिक सुंदर थी। तो बोलिए जय सिया राम, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय सिया राम, जय जय हनुमान। संकट कटे मिटै सब पीरा। जय सिया राम जय जय हनुमान, जो सुमिरै हनुमत बलबीरा। जय सिया राम जय जय हनुमान, जय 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 हनुमान गुसाई। जय सिया राम जय जय हनुमान, करहु कृपा गुरुदेव की नाई। जय सिया राम जय जय हनुमान, करहु कृपा गुरुदेव की नाई। जय सिया राम जय जय हनुमान, करहु कृपा गुरुदेव की नाई। जय सिया राम जय जय हनुमान, दीन दयालु बिरदु संभारी। जय सिया राम जय जय हनुमान, हरहु नाथ मम संकट भारी। जय सिया राम जय जय हनुमान, हरहु नाथ मम संकट भारी। जय सिया राम जय जय हनुमान, हरहु नाथ मम संकट भारी। जय सिया राम जय जय हनुमान। एक घड़ी या दो घड़ी यादों में पुनियाद, अतुलसी संगत साधु की हरे कोटि अपराध। सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या राम लला की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय। हर हर महादेव, जय शिव शंभु।